हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel electronics for you पे। दोस्तों इस वीडियो में मैं डीसी के लिए जो Maximum Power Transfer Theorem रहता है उसको डिटेल में एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। तो इसमें हम जो टॉपिक्स कवर करने वाले हैं वो है स्टेटमेंट, Proof, then problem जो रहते हैं उसके लिए जो स्टेप्स लगेगी वो, और आखिरी में applications of Maximum Power Transfer Theorem। दोस्तों पहले ये एक बात क्लियर कर दूं कि डीसी के लिए और एसी के लिए Maximum Power Transfer Theorem अलग-अलग रहते हैं। यहाँ पर जो हम एक्सप्लेन करने वाले हैं वो डीसी के लिए है। एसी पे जो Maximum Power Transfer Theorem इस्तेमाल करते हैं वो मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन किया है, वो आप यहाँ पर जाके देख सकते हैं या फिर लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में देने वाला हूँ। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले स्टेटमेंट देख लेते हैं Maximum Power Transfer Theorem का। तो Maximum Power Transfer Theorem simple है डीसी के लिए। ये जो है ये कहता है the maximum power is delivered from source to the load when the load resistance is equal to source resistance. इसका मतलब है अगर मैक्सिमम पावर हमको ट्रांसफर करना है तो सोर्स का जो रेजिस्टेंस है और लोड का जो रेजिस्टेंस है वो इक्वल होना चाहिए। ऐसा अगर रहेगा तो मैक्सिमम पावर ट्रांसफर वहाँ पर होगा। यहाँ पर ये जो फिगर है वो सेम, अ, फिगर है जो कि Maximum Power Transfer Theorem के लिए हम इस्तेमाल करने वाले हैं। इसमें यहाँ पर आर एस जो रहता है वो है सोर्स रेजिस्टेंस, आर एल जो है वो है लोड रेजिस्टेंस, देन यहाँ पर वी यानी सोर्स अप्लाइड है और यहाँ पर जो करंट फ्लो है, फ्लो हो रहा है वो है आई। अगर हमें मैक्सिमम पावर लोड को डिलीवर करना है तो ये आर एस और आर एल इक्वल होने चाहिए। यही है simply Maximum Power Transfer Theorem, that is R L is equals to R S, that is load resistance equals to source resistance. Proof देख लीजिए। देखिए Maximum Power Transfer Theorem के लिए सबसे पहले हम जो Proof देखने वाले हैं उसमें हम पहले ये जो करंट लगता है इसको फाइंड करने वाले हैं। तो देखिए ये एक सिंपल सीरीज सर्किट है। सीरीज सर्किट में करंट, अ, हमें कैलकुलेट करना है तो ओम्स लॉ यहाँ पर एप्लीकेबल रहेगा। करंट का फॉर्मूला रहेगा V अपॉन आर, और आर जो है वो है यहाँ पर total resistance, that is R S plus R L. तो आई का फॉर्मूला हो जाएगा V upon R S plus R L. इसके बाद हम कैलकुलेट करने वाले हैं पावर। अब पावर का जो फॉर्मूला रहता है वो सिंपल रहेगा, सिंपली रहेगा P is equals to, हम सिर्फ पावर की बात कर रहे हैं, मैक्सिमम पावर की बात अभी हम नहीं कर रहे हैं। तो P का फॉर्मूला जो रहेगा वो रहेगा I square into R L. मुझे लोड में से जो करंट है उसको कैलकुल वो कैलकुलेट करना है, इसलिए I square multiplied by R L, ये है पावर का फॉर्मूला। अब देखिए आई स्क्वायर यानी ये है करंट, करंट का फॉर्मूला हमें पता है, उसकी वैल्यू भी पता है। बस अगर हम यही वैल्यू यहाँ पर पुट कर देते हैं तो हमें मिलेगा यहाँ पर वी स्क्वायर डिवाइडेड बाय, अब ये जो R S plus R L जो है इसका मैं होल स्क्वायर लिखता हूँ यहाँ पर, मल्टीप्लाइड बाय आर एल। देखिए दोस्तों, अब हमें कैलकुलेट करना है मैक्सिमम पावर। मैक्सिमम पावर के लिए सिंपल हमारा जो कंसेप्ट रहता है वही हम इस्तेमाल करेंगे। दैट इज़ हम क्या करेंगे, इसको डिफरेंशिएट करेंगे, ये जो पावर है इसको डिफरेंशिएट करेंगे और इक्वेट करेंगे इक्वल टू ज़ीरो के साथ। सो, यहाँ पर जो हमारा फॉर्मूला है वो D P upon D R L, that is हम पावर को डिफरेंशिएट कर रहे हैं लोड रेजिस्टेंस के साथ और उसको इक्वेट कर रहे हैं जीरो के साथ। अब पावर का जो इक्वेशन है हमारे पास ये वाला है और हमें इसको with respect to R L यहाँ पर डिफरेंशिएट करना है, इसीलिए मैं यहाँ पर अब लिखूंगा D P divided by D R L equals D D R sorry D D R L of V square. अब यहाँ पर देखिए ये जो है रेजिस्टेंस, लोड रेजिस्टेंस है और यहाँ पर भी लोड रेजिस्टेंस है, तो ये दोनों, अ, जो टर्म्स है यहाँ पर हम इस्तेमाल करने वाले हैं और वी स्क्वायर जो है ये कांस्टेंट हो जाएगा यहाँ पर। तो वी स्क्वायर यहाँ पर फिलहाल के लिए तो कांस्टेंट है। हमारा जो मेन इक्वेशन है वो है R L divided by R S plus R L का होल स्क्वायर। अब अगर हम इसको डिफरेंस और इसको हम इक्वेट करेंगे इक्वल टू ज़ीरो के साथ और इसीलिए अब इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो हमें जो वैल्यू है वो मिलती है वी स्क्वायर, तो कांस्टेंट है। अब आपको जो फॉर्मूला पता है इसको डिफरेंशिएट करने के लिए वो आप यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। मुझे जो फॉर्मूला पता है वो है यहाँ पर सबसे पहले डिनोमिनेटर एज इट इज़ लिखते हैं हम, तो R S plus R L का whole square denominator as it is multiplied by new, derivative of numerator. अब न्यूमरेटर का जो डेरिवेटिव है ये आर एल है, हम आर एल के साथ ही इसको डिफरेंशिएट कर रहे हैं, इसीलिए ये हो जाएगा multiplied by one minus numerator as it is, तो न्यूमरेटर है यहाँ पर R L multiplied by derivative of denominator. अब डेरिवेटिव ऑफ डिनोमिनेटर यहाँ पर हो जाएगा टू टाइम्स ये जो ब्रैकेट है वैसे ही लिखेंगे हम डायरेक्टली ब्रैकेट के साथ, R S plus R L जो है ये हो जाएगा यहाँ पर डिवाइडेड बाय डिनोमिनेटर का स्क्वायर रहता है। अब डिनोमिनेटर है अपना R S plus R L का होल स्क्वायर, उसका भी अगर हम स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा रेस टू पावर फोर। इसको इक्वल टू ज़ीरो के साथ हम इक्वेट कर रहे हैं तो ये क्या हो जाएगा, ये हम राइट हैंड साइड पे भेजेंगे तो ये मल्टीप्लाइड बाय ज़ीरो यानी डिनोमिनेटर ज़ीरो हो जाएगा, और ये जो वी स्क्वायर है इसको भी हम राइट हैंड साइड पे भेजेंगे तो ये भी यहाँ पर ज़ीरो हो जाता है। तो ये दो वैल्यू यहाँ पर कैंसिल हो जाएगी, सिर्फ ये वाली टर्म रहेगी जिसको हम यहाँ पर कंटिन्यू करने वाले हैं। तो कंपेयर करने के बाद हमें जो टर्म मिल रही है वो कुछ इस तरह से है। देखिए इससे ये जो है ये वाली और ये वाली टर्म जीरो हो रही है, हमने बाकी वाली टर्म जस्ट ये जो टू है आगे लिखा है और इसको इक्वल टू ज़ीरो के साथ कंपेयर करने के बाद हमें कुछ इस तरह से दिखेगा। अब हमें क्या करना है, ये माइन निगेटिव जो टर्म है वो पूरी की पूरी हम राइट हैंड साइड पे लेके जाएंगे और बाकी टर्म जो है यहाँ पर हम वैसे ही लिखते हैं। तो हमें यहाँ पर मिलेगा two times R L R S plus R L. अब देखिए दोस्तों ये ब्रैकेट और ये स्क्वायर ब्रैकेट सेम है, सिर्फ यहाँ पर स्क्वायर है तो ये स्क्वायर कट हो जाएगा और ये इसके साथ ये कैंसिल हो जाएगा और हमें जो टर्म मिलेगी वो रहेगी यहाँ पर R S plus R L equals to two times R L. अब देखिए ये जो आर एल है अगर हम राइट हैंड साइड पे भेजते हैं तो ये two R L minus R L हमें मिल जाएगा सिंगल आर एल, और इसीलिए हमें आखिरी में मिलता है R S equals to R L, that is source resistance is equals to load resistance. यही है अपना statement maximum power transfer theorem के लिए। तो ये है इसका Proof. इसके बाद जो है हम स्टेप्स जो रहती है Maximum Power Transfer Theorem में वो इस्तेम-, अ, देखने वाले हैं, जो कि हमें प्रॉब्लम सॉल्यूशन के लिए इम्पोर्टेंट रहती है। तो दो-, दोस्तों देखिए कोई भी एक सर्किट रहेगा टू टर्मिनल सर, अ, स-, लीनियर सर्किट, इसमें हमें Maximum Power Transfer Theorem अगर अप्लाई करना है तो हमें सिंपली इस सर्किट को कन्वर्ट करना पड़ेगा इस सर्किट में, जिसमें देखिए यहाँ पर सिर्फ सोर्स रेजिस्टेंस की जगह पर हमने आर टी एच लिखा है यानी Thevenin's equivalent resistance. Voltage source जो है वो वी टी एच यहाँ पर लिखा है, क्योंकि कोई भी सर्किट है हम उसको रैंडमली कन्वर्ट कर रहे हैं इस सर्किट में। तो ये हो जाएगा आर टी एच, ये है वी टी एच, ये है load resistance equals to source resistance, that is यहाँ पर थेवेनिन्स रेजिस्टेंस है। करंट जो फ्लो हो रहा है वो यहाँ पर अज्यूम किया है I L, that is load current. अब देखिए दोस्तों सबसे पहले तो हमें यहाँ पर आर आर टी एच या फिर वी टी एच कैलकुलेट करना पड़ता है। तो सबसे पहले हम इसमें स्टेप जो देखेंगे उसमें वी टी एच कैलकुलेट करेंगे। वी टी एच कैलकुलेट करने के लिए हमें सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, ये जो लोड रेजिस्टेंस है इसको रिमूव करना पड़ेगा। सॉरी, ये जो लोड रेजिस्टेंस ऊपर वाले सर्किट में रहता है इसको रिमूव करना पड़ता है। यह है अपनी स्टेप वन। स्टेप टू में हम क्या करेंगे, जहां पर से हमने ये लोड रेजिस्टेंस रिमूव किया है वहां पर हम मेजर करेंगे वोल्टेज वी टी एच। ठीक है, तो यही है अपना थेवेनिन्स इक्विवेलेंट वोल्टेज। तो वी टी एच कैलकुलेट करेंगे हम यहाँ पर। इसके बाद हमें कैलकुलेट करना है आर टी एच। तो आर टी एच के लिए हम क्या करेंगे, वोल्टेज सोर्सेस को रिमूव कर देंगे शॉर्ट सर्किट के साथ और करंट सोर्सेस को हम रिप्लेस कर देंगे ओपन सर्किट के साथ, जो भी सर्किट रहेगा। और फिर उसका रेजिस्टेंस मेजर करेंगे या फिर कैलकुलेट करेंगे, जो रेजिस्टेंस हमें मिलेगा वो रहेगा आर टी एच। फिर से वो इन्हीं दो पॉइंट्स के बीच में, जहां से हमने लोड रेजिस्टेंस रिमूव किया था उन दोनों पॉइंट्स के बीच में हम कैलकुलेट करेंगे। उसके बाद आर एल और आर टी एच सेम होना चाहिए, तो यही है अपना रेजिस्टेंस आर एल कैलकुलेट करने की प्रोसीजर। यहाँ तक अगर पूछा जाए तो प्रॉब्लम यहाँ पर स्टॉप हो जाएगा। लेकिन अगर हमें करंट या फिर मैक्सिमम पावर पूछा जाता है तो हमें फिर करंट कैलकुलेट करना पड़ेगा। करंट का फॉर्मूला बिल्कुल सिंपल वही है, that is V T H divided by R L plus R T H. उसके बाद आर एल और आर टी एच ये जो है ये सेम रेजिस्टेंस है, इसीलिए हम यहाँ पर लिख सकते हैं V T H upon two times R T H. ये हो जाएगा I L का फॉर्मूला। ये स्टैंडर्ड फॉर्मूला है, आप इसको ध्यान में रखेंगे या फिर आप सिंपली लिख सकेंगे यहाँ पर V T H upon twice R L, क्योंकि आर एल और आर टी एच वैसे भी सेम रहते हैं। तो ये हो गया करंट के लिए फॉर्मूला। और आखिरी में पावर का फॉर्मूला जो रहेगा वो रहेगा P max, that is maximum power is equal to I L square R L. इसमें I L की वैल्यू अगर हम पुट करते हैं तो ये आर टी एच का स्क्वायर और ये आर टी एच कैंसिल हो जाएगा और हमें जो है R L equal to R T H यहाँ पर रहता है, इसलिए ये यहाँ पर लिखा है। और आखिरी वाला जो फॉर्मूला हमें मिलता है वो रहेगा V T H square upon four times R T H, या फिर हम इसे कहते हैं V T H square upon four times R L. आपको जो अच्छा लगे वो फॉर्मूला आप ध्यान में रख सकते हैं। तो ये हो गई steps to be followed in maximum power transfer theorem. आखिरी में एप्लीकेशन देख लेते हैं। एप्लीकेशन जो है Maximum Power Transfer Theorem के वो स्पेशली इलेक्ट्रॉनिक्स में ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं। सबसे पहला जो एप्लीकेशन है वो है कम, रेडियो कम्युनिकेशन में, जहाँ पर जनरली सोर्स रेजिस्टेंस और लोड रेजिस्टेंस हमें मैच करना पड़ता है। तो रेडियो कम्युनिकेशन में क्या होगा, ट्रांसमीटर का रेजिस्टेंस और एंटीना का जो रेजिस्टेंस है या फिर इम्पिडेंस कहेंगे, वो मैच करने के लिए हम Maximum Power Transfer Theorem का इस्तेमाल करते हैं, सो दैट वहाँ पर मैक्सिमम सिग्नल ट्रांसफ़र हो। और यही है, इस कंसेप्ट को जनरली कहा जाएगा इम्पिडेंस मैचिंग। यहाँ पर मैं इसको डिटेल में एक्सप्लेन नहीं करूँगा, लेकिन आप को जनरल आइडिया यहाँ पर आ जाएगा। आखिर में जो एप्लीकेशन है ये है, तो ये ऑडियो सिस्टम में है। अगर हम वॉइस ट्रांसमिट कर रहे हैं तो स्पीकर के लिए मैक्सिमम वॉइस ट्रांसफ़र होना चाहिए, इसीलिए अपना जो, अ, माइक रहेगा और स्पीकर जो रहेगा इसका इम्पिडेंस मैचिंग होना, अ, माइक से अच्छा है हम एम्पलीफायर बोलेंगे, एम्पलीफायर और स्पीकर का, अ, इम्पिडेंस यहाँ पर मैच होना चाहिए, यहाँ पर रेजिस्टेंस मैच होना चाहिए। उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं फिर से Maximum Power Transfer Theorem। तो दोस्तों यहाँ पर हम, अ, Maximum Power Transfer Theorem का एक्सप्लेनेशन एंड करते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो रहेगा वो रहेगा इसका problems. Thank you. And friends, if you like this video, please subscribe our channel and press the bell icon for notification and like, comment and share. Thank you.